पाठ एक, कविता कैसे पढ़ें। बचपन में आपने बहुत सी कविताएं याद की होंगी, कई कविताएं पढ़ी भी होंगी। अब तक आप तरह तरह की कविताओं से परिचित हो चुके हैं। इन कविताओं को पढ़ते हुए शायद आपके मन में एक प्रश्न बार बार उठा होगा कि कविता है क्या, वे तत्व क्या हैं जो कविता को गद्य से अलग करते हैं। इस प्रश्न का उत्तर ढूंढते समय आपको महसूस किया होगा कि कविता में मुख्य रूप से भाव और गद्यों में प्राय विचारों की प्रधानता होती है। मनुष्य अपने हर अनुभव को किसी न किसी प्रकार से अभिव्यक्त करने का प्रयास करता ही है। कई बार आदमी अपने जिस भाव को कहकर अथवा बोलकर अभिव्यक्त नहीं कर पाता, उसे गुनगुनाकर या रंगों के माध्यम से, इशारे से अथवा अभिनय के द्वारा आसानी से प्रकट कर देता है। कविता भाषा का एक ऐसा ही माध्यम है जिसके द्वारा भावनाएं व्यक्त की जाती हैं। कविता में सौंदर्य तथा भावना की सहज अभिव्यक्ति होती है जो पाठक के मन को आसानी से छू जाती है। उद्देश्य। प्रस्तुत पाठ में हम कविता क्या है, इसे क्यों और कैसे पढ़ा जाना चाहिए आदि प्रश्नों के उत्तर ढूंढने का प्रयास करेंगे। इस पाठ को पढ़ने के बाद आप कविता का स्वरूप स्पष्ट कर सकेंगे, कविता के महत्व का उल्लेख कर सकेंगे, कविता के अवयवों का सूचीकरण कर सकेंगे, कविता क्यों तथा कैसे पढ़ी जाए बता सकेंगे, कविता के भाव पक्ष तथा शिल्प सौंदर्य की व्याख्या कर सकेंगे। क्रियाकलाप। अपनी पसंद की किसी भी कविता की चार पंक्तियां यहाँ लिखकर उसमें निहित मूल भाव को स्पष्ट कीजिए। जो भी आपकी फे, फेवरेट पसंदीदा कविता है उसको यहाँ पे लिखना, उसकी चार पंक्तियाँ और उस कविता के मूल भाव क्या हैं उसको मूल भाव के नीचे दिए गए रिक्त स्थान में आपको लिखना है। ओके, नेक्स्ट 1.1, आइए समझे कविता का स्वरूप। आप जानते ही हैं कि कविता साहित्य की सबसे प्राचीन विद्या है। अधिकांश प्राचीन भारतीय ग्रंथों की रचना कविता में ही हुई है। कविता को परिभाषित करने तथा इसके स्वरूप को पहचानने का प्रयास प्राचीन काल से ही होता रहा है। प्राचीन संस्कृत ग्रंथों में कहा गया है कि शब्दार्थो सहितो काव्याम, अर्थात शब्द और अर्थ के सुंदर सामंजस्य को ही काव्य कहा जाता है। इस परिभाषा को आधार मानकर प्राचीन काव्य शास्त्रियों ने काव्य की आत्मा को ढूंढने का प्रयास किया था। किसी ने रस को कविता की आत्मा माना तो किसी ने ध्वनि को, किसी ने रीति को माना तो किसी ने वक्रोक्ति को और किसी ने अलंकार को। किंतु बाद में हिंदी साहित्य में कविता की परिभाषा दूसरे ढंग से की जाने लगी। प्राचीन काल में अलंकारों का बहुत महत्व था, परंतु आधुनिक काल में अलंकारहीन कविता की परंपरा चल पड़ी। छंद के भी बंधन नहीं रहे गए, छंदहीन कविताओं की झड़ी सी लग गई। कविता शब्द के गुण अर्थ से अलग होकर सामान्य शब्दों के प्रयोग द्वारा व्यंग और विरोध को उजागर करने लगी। उदाहरण के लिए निम्नलिखित काव्य पंक्तियां देखिए। कुछ लोग मूर्तियां बनाकर फिर बेचेंगे क्रांति की अथवा षड्यंत्र की, कुछ और लोग सारा समय कस्में खाएंगे लोकतंत्र की। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कविता की परिभाषा तथा स्वरूप पर प्रकाश डालते हुए कहा है, हृदय की मुक्ति की साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती आई है उसे कविता कहते हैं। ये कविता की डेफिनेशन है। हृदय की मुक्ति की साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती आई है उसे कविता कहते हैं। कविता से मानव भाव की रक्षा होती है, मानो वे पदार्थ या व्यापार विशेष नेत्रों के सामने नाचने लगते हैं, वे मूर्तिमान होते दिखाई देने लगते हैं। उसकी उत्तमता या अनुत्तमता का विवेचन करने में बुद्धि से काम लेने की जरूरत नहीं पड़ती। कविता की प्रेरणा से मनोवेगों का प्रवाह फूट जाता है, फूट पड़ता है। तात्पर्य यह है कि कविता मनोवेगों को जागृत करने का उत्तम साधन है। कुछ इस इसी तरह की परिभाषा आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने भी दी है। कविता का लोक प्रचलित अर्थ वह वाक्य है जिसमें भाववेश हो, कल्पना हो, पदलालित्य हो तथा प्रयोजन की सीमा समाप्त हो चुकी हो। इस प्रकार कविता का स्वरूप उपयुक्त परिभाषाओं के आधार पर कुछ इस तरह निर्धारित किया जा सकता है। कविता में भाव तत्व की प्रधानता होती है। कल्पना में कल्पना के मिश्रण से सौंदर्य चित्रण को कविता में सहज और ग्राह्य बनाया जाता है। कविता में चिंतन अथवा विचारों की जटिलता नहीं होती। कविता की शब्दावली गद्य से विशिष्ट होती है। इसमें लयात्मकता अनिवार्य रूप से मौजूद होती है।
तथा शब्दों का संयोजक पाठक के हृदय को सहज ही छू जाता है। कम से कम शब्दों से बड़ी से बड़ी बात अथवा समस्या को बहुत ही सुंदर ढंग से चित्रित किया जाता है। कविता में केवल अर्थ ग्रहण कराकर बात को स्पष्ट करने की क्षमता नहीं होती, बल्कि इसके द्वारा बिंब विधान भी किया जाता है। कविता का बिंब विधान ही पाठक के मन में कविता के प्रभाव को स्थापित, स्थायित्व प्रदान करता है। बिंब एक प्रकार का शब्द चित्र होता है जो कविता में ही उपस्थित होता है। इसी कारण कविता का अर्थ अभिद्या की अपेक्षा लक्षणा अर्थात स्थिति की लाक्षणिकता के आधार पर ग्रहण किया जाता है। साथ में दिए गए चित्र को ध्यानपूर्वक देखिए, आपको कैसा लग रहा है या आप क्या देख रहे हैं? आप देख रहे हैं एक स्त्री, इसके अलावा और इसके अलावा एक और चेहरा आपको नजर आ रहा होगा। यह नारी भी हो सकती है या कोई नर भी। वह क्या सोच रहा है? दिए गए दो गोले किसके प्रतीक है? चांद या सूरज का? रात का चित्र है या दिन का? इसके अतिरिक्त भी आप बहुत कुछ सोच रहे हैं, सोच सकते हैं। बिल्कुल समान स्थिति कविता के साथ भी होती है। किसी एक कविता को पढ़ने के बाद अलग-अलग व्यक्ति अलग-अलग तरीके से कविता का भाव ग्रहण करता है। पाठगत पाठगत प्रश्न 1.1, सही विकल्प का चयन कर निम्नलिखित वाक्यों को पूरा कीजिए। कविता में रिक्त स्थान तत्व की प्रधानता होती है। क भाव, ख विचार, ग कल्पना, घ। तो कविता में विचार तत्व की प्रधानता होती है, जैसा कि हमने बहुत पहले ही पढ़ा था। ठीक है, तो पहले का आंसर ख है, विचार। दूसरा, आधुनिक कविता में रिक्त स्थान कविता की परंपरा चल पड़ी। अलंकृत, अलंकारहीन, छंदबद्ध और वक्रो वक्रोक्तिमूलक। तो इस दूसरे का आंसर भी ख है, अलंकारीन, अलंकारहीन। अभी हमने पढ़ के आया, रुको मैं आपको दिखा देती हूँ। हमने यहाँ पे देखा था, ये देखो, ये देखो, ये अलंकारहीन कविता की परंपरा चल पड़ी। ठीक है, और पहला क्वेश्चन जो, सॉरी, पहला जो था आपने बोला था, ये देखो, ये रहा, विचारों की प्रधानता होती है। ठीक है, अब हम आगे के क्वेश्चन करते हैं। ठीक है, तीसरा प्रश्न, किसने कहा कि कविता हृदय की मुक्ति की साधना के लिए मनुष्य द्वारा रचित वाणी और विद्या है? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी या ख बाबू गुलाब राय या ग आचार्य रामचंद्र शुक्ल और घ दंडी। आपके हिसाब से क्या हो सकता है इसका आंसर? इसका आंसर क है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने ये कहा था कि कविता हृदय की मुक्ति की साधना के लिए मनुष्य द्वारा रचित वाणी है। आखिरी क्वेश्चन चौथा, कविता में अनिवार्य रूप से मौजूद होती है क उत्तमता, ख लय लयात्मकता, ग क्षमता, घ चित्रा चित्रात्मकता। इस क्वेश्चन का आंसर भी मुझे पता है, पर ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग करोगे। ठीक है, अगर कोई डाउट होगा तो पूछना, बाकी अगर नेक्स्ट वीडियो में अगर आपसे नहीं होगा तो मैं बताऊंगी। ये एक क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क। आगे बढ़ते हैं। 1.2 कविता का महत्व। आपने अनुभव किया होगा कि यदि कभी आप अपनी बात को ठीक से अभिव्यक्त नहीं कर पाते या अधिक प्रभावशाली ढंग से प्रस्तुत करना चाहते हैं और वही नहीं कर पाते, तब कविता की एक या दो पंक्तियां ही आपकी समस्या को आसानी से बता देती है। तुलसीदास की एक चौपाई अथवा बिहारी के एक दोहे का जितना असर सुनने वाले पर होगा, शायद उतना ही असर एक कहानी सुनाने से ना हो। कवि बिहारी द्वारा राजा जयसिंह को भेजे गए एक दोहे का असर यह हुआ था कि वे अपनी नवविवाहित पत्नी के मोह से मुक्त होकर राज्य की रक्षा के लिए निकल पड़े थे। कविता के महत्व कविता के महत्व पर प्रकाश डालते हुए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भी कहा है कि कविता की प्रेरणा से कार्य में प्रवृत्ति बढ़ जाती है। प्राचीन काल में कविता को मनोरंजन का साधन भी समझा जाता था। दरबारों में कवि कविताएं सुनाकर राजाओं का मनोरंजन किया करते थे। तब कविता पाठ्यक्रम में पढ़ाई जाने वाली कोई चीज़ नहीं थी। आप कभी-कभी सोचते होंगे कि कविता भी भला कविता भी भला कोई पढ़ने की चीज़ है? यह मनोरंजन की चीज़ कैसे हो सकती है? इसके ना तो शब्द समझ में आते हैं, ना इसमें कही गई बात। इससे तो कहानी, उपन्यास अच्छे हैं, जिनमें कही गई बात आसानी से समझ में आ जाती है। उसके लिए कविता की तरह किसी व्याख्या की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन इस तरह आपका सोचना ठीक नहीं होगा, क्योंकि कविता सिर्फ मनोरंजन की वस्तु नहीं है। क्योंकि कविता कम से कम शब्द और अपनी विशिष्ट भाषा तथा शिल्प सौंदर्य से बात बातों को स्पष्ट करते हुए चलती है और बहुत सी बातें उसमें छिपी रहती हैं, जिन्हें समझने के लिए उन्हें खोलते रहना आवश्यक है। अतः यह गद्य की अपेक्षा कठिन लगती है, लेकिन यह भी तो देखिए कि कविता ही है जो अधिक देर तक आपको याद रह जाती है। उदाहरण के लिए आप उपयुक्त समय और स्थान पर आसानी से इसका उपयोग कर सकते हैं। अब आप बताइए कि कविता कैसे मनोरंजन की वस्तु हुई? इस संबंध में रामचंद्र शुक्ल ने भी कहा है कि प्राय लोग कहते हैं कि कविता का अंतिम उद्देश्य मनोरंजन है, पर मेरी समझ में मनोरंजन उसका अंतिम उद्देश्य नहीं है। कविता कम से कम शब्दों में जितनी सरल, सुघड़ तथा लयात्मक ढंग से अधिक से अधिक बातों व्यक्त कर सकती है, उतना गद्य नहीं। इसीलिए कविता अधिक समय तक याद रहती है। लयात्मक होने के कारण इसे कहीं भी गुनगुनाया जा सकता है। दूर सुनसान रास्ते में अकेले चला जा रहा राही कविता गुनगुनाकर अपना मनोरंजन कर लेता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि कविता हमारे जीवन की अन्य आवश्यकताओं की तरह ही एक प्रमुख आवश्यकता है। कविता के माध्यम से प्राप्त होने वाला सुख किसी भी भौतिक सुख और किसी भी भौतिक सुख से अलग और बेहतर होता है। यहाँ पर आप यह ना समझें कि कविता केवल किताबों और अखबारों में छपी हुई ही होती है, बल्कि गीत, गज़ल, फिल्मी धुन, नज़्म, शेर आदि सभी कविता के ही विभिन्न रूप हैं। आप अवश्य ही।